जय श्री बालाजी की स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल पर। आप देख रहे हैं Astrology gurukul. देखिए, शास्त्रों में अक्षय तृतीया का बहुत ही बड़ा महत्व है। धार्मिक दृष्टि से ये जो तिथि है जिसका कभी क्षय नहीं होता, ये वैशाख महीने के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को आती है। तो इस वर्ष अक्षय तृतीया है, तिथि है वो, ये जो अक्षय तृतीया है वो 14 मई शुक्रवार को होगा। हालाँकि इस समय देश में कई जगह लॉकडाउन चल रहा है तो कोई विशेष खरीदारी भी नहीं हो पाएगी, लेकिन घर पर पूजा की विधि और दान पुण्य से त्योहार को सुख में बनाया जा सकता है। तो देखिए, वैसे भी इस साल अक्षय तृतीया शुक्रवार के शुभ योग में आ रही है, जो बेहद ही लाभकारी होगी। तो आज इस video में हम आपको बताएंगे कि लॉकडाउन में कैसे मनाएं आप अक्षय तृतीया का पर्व, और साथ ही जानेंगे वो उपाय जो आपको धनवान भी बना सकता है। तो देखिए, साल 2021 में अक्षय तृतीया का जो पर्व है वो 14 मई शुक्रवार के दिन मनाया जाएगा और अक्षय तृतीया का पूजा का मुहूर्त होगा 14 मई शुक्रवार प्रातःकाल पाँच बजकर अड़तीस मिनट से दोपहर बारह बजकर अट्ठारह मिनट तक। तृतीया तिथि प्रारंभ होगी 14 मई शुक्रवार प्रातःकाल पाँच बजकर अड़तीस मिनट पर। वहीं देखिए, तृतीया तिथि है वो समाप्त होगी 14 मई प्रातःकाल सात बजकर उनसठ मिनट पर। सोना खरीदने का शुभ टाइम होगा 14 मई प्रातःकाल पाँच बजकर अड़तीस मिनट से पंद्रह मई पाँच बजकर तीस मिनट तक। अब देखिए, लॉकडाउन में आपको पूजा कैसे करनी है। तो इस बार भी बहुत सी जगह पर लॉकडाउन की स्थिति बनी हुई है। लॉकडाउन के चलते अगर आप बाहर नहीं जा पा रहे हैं तो अक्षय तृतीया के दिन घर के स्वर्ण आभूषण, यानी घर के जो सोने के आभूषण हैं, उनको कोरे सामान को कच्चे, कोरा जो सामान है उसको कच्चे दूध और गंगा जल से स्वच्छ कर लें और उन्हें एक लाल कपड़े पर रखकर कुमकुम से उनका पूजन करें। पूजन करते टाइम उन पर लाल फूल चढ़ाएं या फिर गेहूं भगवान विष्णु के चरणों में रखकर उनकी पूजा करें। इसके बाद इन गेहूं को लाल वस्त्र में लपेटकर तिजोरी में रख दें। गेहूं को कनक अर्थात सोने के समान माना जाता है, इसलिए आज के दिन इनकी पूजा करने से बहुत से शुभ फल की प्राप्ति होती है। अब देखिए, आपको किन चीज़ों का दान करना है। देखिए, अक्षय तृतीया पर दान का खास महत्व है। शास्त्रों में इस दिन जल का कोई भी पात्र यानी बर्तन जैसे गिलास, लोटा, घड़े का दान, ये सब आप कर सकते हैं, ये शुभ माने जाते हैं। मान्यता भी है कि गर्मी के मौसम में जल से जुड़ी शीतल चीज़ों का दान शुभ होता है। इसके अलावा आप आज के दिन गुड़ या मीठी रोटी बनाकर भी गाय को खिला सकते हैं। इस बार अक्षय तृतीया है वो शुक्रवार के शुभ योग में आई है, तो ऐसे में आज के दिन माँ लक्ष्मी जी के पूजन से घर में समृद्धि आएगी और धन की प्राप्ति होगी। अब आपको धन प्राप्ति का उपाय क्या करना है, तो देखिए, अक्षय तृतीया पर सोना या फिर कोई भी धातु से बनी हुई कोई भी चीज़ है, उनकी खरीदारी है वो बहुत ही प्राचीन और शुभ मानी जाती है। तो अगर आप खरीदारी के लिए घर से बाहर नहीं जा सकते तो धन लाभ के लिए ये उपाय आप ज़रूर कर सकते हैं। उपाय क्या करना है आपको, इस दिन महालक्ष्मी के मंत्र और ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का 108 बार जाप करना बहुत ही शुभ होता है। और इसके साथ ही आप इस दिन माता लक्ष्मी जी को चावल की मीठी खीर का भोग लगाएं। यदि आप पूजा में हल्दी की गांठ का प्रयोग करें, इस हल्दी को अपने धन रखने के स्थान पर पीले कपड़े में लपेट कर रखते हैं तो आपको धन लाभ होता है। तो इस दिन घर पर रखी सोने की चीज़ों पर थोड़ी सी हल्दी और अक्षत डाल दें तो आपको धन लाभ जरूर होगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ।